हाय फ्रेंड्स, आज आप सभी के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी vegetable daliya ki recipe. ये बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है। अगर आपके घर में बच्चे दलिया नहीं खाते हैं या कोई भी दलिया नहीं खाता है तो एक बार इस तरीके से दलिया बना के दीजिए, वो बार-बार बनवा के इसी तरीके से दलिया खाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बहुत ही tasty daliya. तो इसके लिए यहाँ पे ये मैंने एक कटोरी दलिया लिया है। तो ये रोस्टेड वाला दलिया है, मार्केट में इजीली मिल जाता है। अगर रोस्टेड नहीं है तो आप क्या करें, कढ़ाई में एक छोटा चम्मच देसी घी डाल के इस दलिए को डाल के लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे रोस्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ये रोस्टेड दलिया है इसलिए मैंने इसको रोस्ट नहीं किया है। अब हम क्या करेंगे, एक या दो बार इसे पानी में अच्छे से धो लेंगे। तो इस तरीके से हाथों से आप मसलेंगे तो ये जो पानी है इसको निकाल देते हैं। दो बार इसे अच्छे से धोने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी और 15 से 20 मिनट के लिए इसे उठा के साइड में रख देंगे, जिससे कि दलिया थोड़ा सा फूल जाए। तो टोटल 20 मिनट हो चुके हैं दलिए को रखे हुए और आप देख सकते हैं दलिया थोड़ा सा फूल भी गया है। अब चलते हैं दलिया बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे ऑयल, या आप यहाँ पे देसी घी का यूज़ भी कर सकते हैं। 2 से 3 बड़े चम्मच हम इसमें ऑयल या देसी घी डालेंगे। जैसे ये ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच जीरा और पहले जीरे को अच्छे से भून लेंगे। बहुत ही जल्दी ये दलिया बन जाता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जैसे आप देखेंगे जीरा अच्छे से भुन गया है, हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की प्याज ली थी जिसको बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। अब प्याज को मीडियम टू हाई फ्लेम पे भून लेंगे। बहुत ही ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करना, बस जो प्याज का कच्चापन है वो निकल जाना चाहिए और थोड़ा सा प्याज का कलर चेंज हो जाना चाहिए। अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटी चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक और साथ ही में डाल देंगे हरी मिर्च 2। तो अदरक का पेस्ट भी आप इसमें डाल सकते हैं या कद्दूकस करके भी इस तरीके से डाल सकते हैं। और हरी मिर्च आप अपने हिसाब से इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें हरी मिर्च ना डालें। तो आप यहाँ पे देखेंगे थोड़ी देर के बाद प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है, मतलब हल्की सी भुन गई है प्याज। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटे हुए टमाटर। तो मैंने यहाँ पे 2 टमाटर लिए हैं, टमाटरों को बिल्कुल बारीक कट करके डालेंगे तो ये जल्दी मैश हो जाएंगे। और वो जो टमाटरों का ऊपर का छिलका है ना, उसे हटा के आप तब टमाटर इसमें डालिए। और टमाटर देखेंगे आप अच्छे से मैश हो गए हैं। छिलका हटाने के बाद टमाटर बहुत ही जल्दी मैश हो जाते हैं। तो हल्का सा इस तरीके से और इसे कलची से उल्टा करके दबाएंगे और हल्का सा टमाटरों को और मैश कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे सारे मसाले। तो मसाले डालते समय गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें। एक छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार।
और अब इसमें हम डालेंगे ये मैजिक मसाला, जो मैगी का मैजिक मसाला है, ये एक पूरा पाउच हम इसमें डाल देंगे। इससे क्या है, दलिए का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर आपके घर में कोई भी दलिया नहीं खाता है ना, तो इसे डालने के बाद बच्चे क्या बड़े क्या सभी दलिया मांग मांग के खाएंगे। सारे मसालों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम सब्जियां डालेंगे अपने हिसाब से। मैंने इसमें आधा कप मटर डाल दी है, साथ ही में आधा कप के करीब हम इसमें डाल देंगे आलू। यहाँ पे मैंने एक आलू को कट कर लिया है। थोड़ी सी हम इसमें आधा कप के करीब डाल देंगे हरी बीन्स। तो आप इसमें गाजर भी डाल सकते हैं, फूल गोभी भी डाल सकते हैं, या बिल्कुल छोटा-छोटा काट के पनीर भी इसमें आप डाल सकते हैं। जो भी सब्जियां आपको पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हैं। पत्ता गोभी डाल सकते हैं या शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। बस सारी सब्जियों को हम कुछ सेकंड के लिए मसालों में भूनेंगे। अब इसमें हम ये डाल देंगे दलिया। तो कभी भी आप vegetable daliya बनाएं तो आप उसको पहले पंद्रह से बीस मिनट के लिए भिगो दें। इससे क्या है, दलिया एकदम मतलब कच्चा नहीं बनेगा, सॉफ्ट दलिया बनेगा। कई बार आपने देखा होगा दलिया अच्छे से पक नहीं पाता, तो उसका रीज़न यही है, हम दलिए को थोड़ी देर के लिए भिगो के नहीं रखते हैं। अब दलिया डालने के बाद सब्जी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और तीन से चार मिनट या पाँच मिनट तक दलिए को ऐसे ही ढक के पकाएंगे। चार से पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे यहाँ पे दलिया और हल्का सा फूल गया है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी हमें कितना डालना है ये देख लेते हैं। जिस कटोरी से नाप के दलिया लिया था उसी कटोरी से नाप के हम इसमें चार कटोरी पानी डालेंगे। मतलब जितना दलिया है उसका चार गुना हम इसमें पानी डालेंगे। क्योंकि ये जो दलिया है थोड़ा सा पतला ही अच्छा लगता है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा पतला दलिया चाहिए तो आप इसमें एक कटोरी पानी और डाल सकते हैं। और अगर आपको खिला हुआ दलिया चाहिए, मतलब थोड़ा सा सूखा सूखा, तो आप इसमें तीन कटोरी पानी डालें। तो यहाँ पे मैंने चार कटोरी पानी डाला है, बिल्कुल परफेक्ट ये दलिया बनेगा चार कटोरी पानी डालने से। अब गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसमें तीन सीटी लगाएंगे। ध्यान रखें गैस की फ्लेम को आपको हाई नहीं रखना है, हाई फ्लेम पे सीटी नहीं लगानी है, नहीं तो दलिया क्या है अच्छे से पकेगा नहीं, हल्का सा कच्चा रह जाएगा। इसलिए मीडियम फ्लेम पे ही आपको इसमें सीटी लगानी है। और जैसे ही आप देखेंगे इसमें तीन सीटी लग जाएगी, फिर गैस की फ्लेम को आप बंद कर दीजिए। तो यहाँ पे ये तीन सीटी इसमें लग गई है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसको ऐसे ही रहने देते हैं। जो इसका प्रेशर है वो नहीं निकालेंगे, बाद में जब इसका प्रेशर अपने आप ख़त्म हो जाएगा फिर हम इसका ढक्कन हटाएंगे। तो तीन से चार मिनट के बाद ये देखिए इसमें बिल्कुल भी प्रेशर नहीं है। अब इसका ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट दलिया हमारा बनके रेडी है। ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा बना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला बना है, और टेस्टी तो इतना बना है ना, एक बार जब आप इसे बनाएंगे खाएंगे तब आपको पता चलेगा। और कौन-कौन इस तरीके से दलिया बनाता है ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के बताइएगा। और आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। बाद में बस हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा देसी घी, जिससे इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा।
तो ये लीजिए, ये बहुत ही टेस्टी दलिया बन के रेडी है। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।